नमस्ते भाईयो, केरफो पेट्स में आपका फिर से स्वाधत है, तो भाईयो आज का टॉपिक थोड़ा इंपोर्टन होने वाला है, तो चलिए शुरू करते है यार फटाक से, तो बिजिकली आज हमसे इतना बात करने वाले हैं, आपके डॉक के बोन्स को कैसे श्ट्रॉंग नहीं हमें, जो वो कैसे ओल्ड एज में जाता है ना तब प्रॉब्लम होती, क्योंकि अगर उसके बोन्स भी कोगे ना तो बराबर से चल नहीं पाएगा, वाक नहीं कर पाएगा, और वो मतलब फिर आपको तकलीफ होगी, क्योंकि फिर आपको उसे जगे-जगे पर उठाक रखना होगा, वो चल नहीं पाएगा, तो उसके लिए मैं आपके लिए जुगाड लाया हो ना भाई, तो जो सबसे इजी तरीक है, वो पर बजट फ्रेंडली नहीं होगा, आपको उसके लिए कैल्शियम श्टिक्स खरीदने होगे, तो वो नहीं चलेगा ना भाई, कैल्शियम श्टिक्स, तो उसके लिए उसका तोड लेगा हो, मैं सबसे देशी जुगाड जिसे कहते हैं, हाँ, तो जो सबसे देशी जुगाड है, आपके डॉक्स को कैल्शियम देना अपने बोन में, मुर्गी की दुकान पर जाओ, मजा कर रहा हो, अरे नहीं भाई, सच क्योंकि आपको उसे एक दिन में वो पाच पैर देने होगे, अरे भाई, बोलने तो दो, पूरा पाच पैर मतलब ऐसे ही नहीं देना उसे एकदम, उसका भी तरीका है, देना स्टेप वाइस आएगी उस पर, तो सबसे पहले क्या है, आपको मुर्गी के पैर लेना है, उसे कहना कि नेल्स, जो मुर्गी के नाकुन होते हैं, वो नाकुन काट के दीजिएगा, क्योंकि नाकुन में पूरी गंदगी जमा होती है, और स्किन निकलने का सिर्फ यह रीजन है कि जो गंदगी होती है ना, उसके पैर पे, क्योंकि हम यह वो पैर से ही चलता है ना, भाई, जिसके श्केल जा स्किन जिसे आप कह सकते वो निकालने के बाद उससे अच्छे से बोइल करना बोइल करने के बाद क्या करना है उससे एक पांच पाच का सेट बनाना क्योंकि आपको उसे एक दिन में कम से कम चार से पाच तो खिला नहीं है और वो खुशी-खुशी खाएगा तो ये चार पाच का सेट बना के रखना है आपको ये आप उसे फ्रीजर में रख सकते हैं या फ्रीज में श्टोर करके रख सकते हैं यो पर दिपेंडेंट है और जो उसका स्टॉक होता है ना जो पानि में आप उसे बॉइल खरेगे वह पानी भी आ ये आपको ये देना है वह makes चिकन के सीक्स के साथ जो उसके पहरोगे ना उसके साथ आपको उसे डेली देना है वह पानी कि आज के Light City के लिए हम इतना पानी देगे कल के पाच टिकल है इतना पानी देगे तो आपको से equally divide करना है तो इससे क्या फाइदग हो कि आपके dog के bones है ना भाई full strong रहेगे और बुड़ापे में ना उसको तकलीफ होगी ना आपको तकलीफ होगी तो अगर विडियो आपको भाई इंफोर्मेंटिव लगी होगी तो लाइक कीजे नई अच्छी लगी होगी तो जरूर कमेंट करके बताइए यार क्योंकि चैनल आपी के लिए तो बनाया है और अगर लाइक किया है तो भाई सब्सक्राइब तो करीदो चालिये फिर से नमस्ते